हेलो आई एम परेज सॉलंग की इंटरनेशनल एक्सपोर इंबोर्ड ट्रेनर ओनलाइन एक्जिम स्वलूशन एक्सपोर इंबोर्ड प्राक्टिकल ट्रेनिंग में आपका स्वागत है आज यह वीडियो में बात करूंगा इंकोर्डम के बारे में जिसका नाम है फोब फ्री ऑन बोर्ड आप पहुत सुना होगा लेकिन आज मैं इसको डिटेल में एक्स्पेइन करूंगा प्री ऑन बोर्ड क्या होता है जब आप एक्स्पोर्ड करना जाओगे तो आपको FOB CIF वगरे होता है तो मैं पूरा मेरे उसरे वीडियो में में आप हर इंकोर्डम को देख सकते इसमें मैं आपको बताऊंगा इसFAB FOB मतलब free on board तो यहाँ पे यह जो है importer है यह है exporter है यह हमारा Mumbai port है यह हमारा अलाइक सामने वाले का port है New York port है अमेरिका का तो अमेरिका का बायर है उसे अलाइक ए पेर खरीदना है अब उसको हो मांग रहा है मुझे FOB भाव दो तो आपको क्या पाव देना है इसमें क्या-क्या आपको क्या-क्या इंक्लूड करना है तो FOB मतलब free on board मतलब आपकी factory से लेके आपकी factory में जो goods पड़ा है उसको factory से लेके यहां पे port में जाके port में CFA से रिया होता है वहां custom cleanse करवा के उसको आपको free on board मतलब ship में चड़ाना होता है free on board मतलब आपको जो goods है आपकी factory से लेके ship में चड़ा देया मतलब free on board वहां तक का पूरा risk and responsibility आपका रहेगा देखो यहां पे जैसे कि जो cost cost pay करेगा transport की तो आपको करना है उसका risk insurance को लेका वो भी आपको करना है seller को करना है exporter को करना है मतलब यहां से road risk जो होता है road का insurance आता है वह भी आपको यहां से लेना है और दूसरा भी इन important चीज है कि उसका transportation भी आपको pay करना है custom cleaners का charges भी आपको pay करना है TSE अब मैं आपको बारी बारी बताता हूँ क्या-क्या charges लगेगा सबसे इंपोर्टन में जो charges होता है मैं आपको यहां पर बताता हूँ जो यहां पर stuffing भी थ्री टाइप का होता है like factory stuffing जो container आपको फैक्टरी में गुला के stuffing करो कुछ से factory stuffing बोलते है ICD inland container depot ICD stuffing भी हो सकता है और port stuffing भी हो सकता है तो मैं यहां पर बता तो port stuffing में कैसे होता है तो आपको यहां मलब आपकी factory से loading करना truck में फिर यहां से truck का भाड़ा देना पुरा यहां से truck का भाड़ा होगा loading transportation फिर यहां पर unloading होगा फिर यहां पर TSE terminal handling charges, port authorities के charges लगते हैं वह आपको लगेगा custom clearance के charges लगेगा seal का आपको चार्जिद लगेगा और extra certificate like wooden box है आपका fumigation certificate लगेगा fumigation का आपको charges लगेगा और BL का charges आपको लगेगा तो यह जो भी है आप CHE को पूछ सकते हो क्या क्या charges लग सकता एक्स्ट्रा भी को यह दो वाकि मेंली यह लोडिंग, transportation, unloading, stuffing, custom clear, seal, beer उसके आपको charges लग सकते हैं वो लगता है तो यह सब charges आपको और यह insurance transportation का insurance तो यहां किसे लेकिए आप सही सलमत goods को यहां पे पहुचा दो उसको बोलते free on board उसका definition है कि ship के कोई भी पार्ट में container को रख देना है मतलब यहां पे आपने container एक बार रख दिया आपका responsibility खतम हो गया उसके आगे का आपका risk भी नहीं है आपको कुछ pay भी नहीं करता है FOB में container है वो बाहर select करता है आपको बताएगा कि shipping line में आपको बैशना है container container सामने वाला book करता है आपको नहीं करता है उसने जो book किया यह container में को stuff करके हमें वहां पे जाएक छोड़ देना है port के आगे जाके कही लोग आपको सी का insurance भी ले ले लेते हैं अगर FOP condition में आपको सी का insurance लेने के शुरूद नहीं है क्योंकि risk जो है वो बाहर का हो जाता है तो अगर आपको कोई loss नहीं है क्योंको risk तो बाहर का है ownership FOP से ownership transfer हो जाती है तो यह बहुत important चीज है तो free on board मतलब आपको किसी को भाव देना है जैसे कि एपन का भाव है 80 रुपीस मुर्को 20 कमाना x work हो गया 20 रुपीस और FOP मांगता है तो plus plus करके divide करके आप उसका price निकाल सकते हो maybe 110 तो FOP कोई मांगता है तो 110 उसका dollar में भी करना पड़ेगा आपको अलग चीज है तो बड़ आपको यहां तक उसको भाव देना है आपका जिम्मेदार यहां होता है उसको बोलते है free on board FOP आपने बहुत सुना होगा और भी कुछ detail में चाहिए तो हमारा ट्रेनिंग रहता है एक्सपोर्ड इंपोर्ट प्राक्टिकल ट्रेनिंग रहता है तो आप जोइन कर सकते हो और मेरा पैसलाइसेशन है